नमस्कार दोस्तों, मैं सुमित चौरे आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे इस official YouTube channel Study Wire में। और मित्रों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं मार्च और अप्रैल माह के important days जो कि आपके एग्जामों में पूछे जाते हैं। तो मित्रों, इसका पहला वीडियो जनवरी और फरवरी माह का जो important day है वो अपलोड कर दिया गया है और ये आज इसका सेकंड लेक्चर है। इसके चार लेक्चर और आएंगे, तो आप इन्हें सारे लेक्चर यदि आप कर लेते हैं तो पूरे साल भर के जितने भी डे हैं जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं वो इनसे बाहर से नहीं आएंगे। तो आइए मित्रों, हमारा वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है आज मार्च का कि चार मार्च को, चार मार्च को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो चार मार्च को मनाया जाता है राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस। कौन सा दिवस? राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस चार मार्च को। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सेकंड क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है आठ मार्च को। और मित्रों ये चीज याद रखिए कि चौबीस जनवरी, चौबीस जनवरी को मनाया जाता है बालिका दिवस। कौन सा दिवस? राष्ट्रीय बालिका दिवस। और आठ मार्च को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस। अगला क्वेश्चन देखते हैं, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल CISF की बात हो रही है यहाँ। तो CISF की स्थापना दिवस मनाते हैं बारह मार्च को। कितने मार्च को? बारह मार्च को CISF का स्थापना दिवस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस। विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस पंद्रह मार्च को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आयुध निर्माण दिवस। तो आयुध निर्माण दिवस मनाया जाता है अठारह मार्च को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विश्व वानिकी दिवस। विश्व वानिकी दिवस मनाया जाता है इक्कीस मार्च को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विश्व जल दिवस ये मनाया जाता है बाईस मार्च को। तो मित्रों इससे कुछ चीजें याद रखिएगा कि आप बाईस मार्च को मनाया जाता है विश्व जल दिवस, बाईस अप्रैल को मनाया जाता है पृथ्वी दिवस और बाईस मई को मनाया जाता है जैव विविधता दिवस। तो बाईस मार्च को मनाया जाता है जल दिवस, बाईस अप्रैल को मनाया जाता है पृथ्वी दिवस और बाईस मई को मनाया जाता है जैव विविधता दिवस। तो इतने दिन आप याद रखोगे। यहाँ एक क्वेश्चन आया कि इक्कीस मार्च को, तो इक्कीस मार्च को मनाते हैं विश्व वानिकी दिवस। तो हमने लास्ट वीडियो में पढ़ा है कि इक्कीस फरवरी को मनाया जाता है मातृभाषा दिवस। ठीक है, तो इक्कीस फरवरी को मनाया जाता है मातृभाषा दिवस और इक्कीस मार्च को मनाया जाता है विश्व वानिकी दिवस। तो ऐसे क्या करेंगे कि हम जितने भी पिछले हमने क्वेश्चन पढ़ चुके हैं उनका यदि हम रिवीजन करते हैं तो चीज़ों को हम आसानी से लिंक कर सकते हैं, आपके एग्जाम में भूलने की संभावनाएं बहुत कम हो जाएगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु के शहीद दिवस, मतलब ये तीन हमारे सेनानी रहे हैं जिन्हों, जिनकी याद में हम शहीद दिवस मनाते हैं, तो ये मनाते हैं तेईस मार्च को। कितने मार्च को? तेईस मार्च को। अगला क्वेश्चन है, विश्व मौसम विज्ञान दिवस। विश्व मौसम विज्ञान दिवस ये मनाया जाता है तेईस मार्च को। अगला क्वेश्चन है, राम मोहन लोहिया जयंती। तो राम मोहन लोहिया जयंती मनाई जाती है तेईस मार्च को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तो हमने यहाँ तेईस मार्च को देखे तो तेईस मार्च को तीन दिवस मनाए जाते हैं। एक बार हम और देख लेते हैं कि भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु के शहीद दिवस मनाया जाता है इनकी याद में। विश्व मौसम विज्ञान दिवस भी मनाया जाता है तेईस मार्च को, और राम मोहन लोहिया जयंती भी तेईस मार्च को मनाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विश्व टीबी दिवस मनाया जाता है चौबीस मार्च को। ठीक है, तो चौबीस मार्च को मनाया जाता है विश्व टीबी दिवस, और चौबीस जनवरी को, ठीक है, चौबीस जनवरी को मनाया जाता है राष्ट्रीय बालिका दिवस, और आठ मार्च को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस। तो हमने ये चौबीस को इस चौबीस से कनेक्ट किया है कि चौबीस मार्च को मनाया जाता है टीबी दिवस और चौबीस जनवरी को मनाया जाता है राष्ट्रीय बालिका दिवस। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ग्रामीण डाक जीवन बीमा दिवस। तो ग्रामीण डाक जीवन बीमा दिवस मनाया जाता है चौबीस मार्च को। अगला क्वेश्चन देखते हैं, गणेश शंकर विद्यार्थी का बलिदान दिवस ये मनाया जाता है पच्चीस मार्च को। अगला क्वेश्चन, बांग्लादेश का राष्ट्रीय दिवस। तो बांग्लादेश का राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है छब्बीस मार्च को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखोगे, विश्व थिएटर दिवस। मैक्सिमम टाइम ये क्वेश्चन पूछा जाता है, तो विश्व थिएटर, थिएटर दिवस मनाया जाता है सत्ताईस मार्च को। तो मार्च के कुछ इतने important day हुए हैं, एक बार और देख लेते हैं इन सभी को। सबसे पहला हमने देखा था चार मार्च को राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस, आठ मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस, बारह मार्च को केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल की स्थापना दिवस, और विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस पंद्रह मार्च को, आयुध निर्माण दिवस अठारह मार्च को, विश्व वानिकी दिवस इक्कीस मार्च, विश्व जल दिवस बाईस मार्च, सुखदेव भगत सिंह राजगुरु के लिए शहीद दिवस मनाया जाता है तेईस मार्च, विश्व मौसम विज्ञान दिवस मनाया जाता है तेईस मार्च को, राम मोहन लोहिया जयंती मनाई जाती है तेईस मार्च को, और विश्व टीबी दिवस चौबीस मार्च को मनाया जाता है। और राष्ट्रीय डाक जीवन बीमा दिवस ये भी चौबीस मार्च को, गणेश शंकर विद्यार्थी का बलिदान दिवस पच्चीस मार्च को, बांग्लादेश का राष्ट्रीय दिवस ये मनाया जाता है छब्बीस मार्च को, विश्व थिएटर दिवस मनाया जाता है सत्ताईस मार्च को। अब अप्रैल के कुछ चार से पांच क्वेश्चन है, ज़्यादा नहीं अप्रैल माह के, तो अप्रैल माह में पहला देखते हैं हम विश्व स्वास्थ्य दिवस। ठीक है, जब डब्ल्यू एच ओ की स्थापना हुई थी सात अप्रैल को, तब से ये मनाया जाता है, तो विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है सात अप्रैल को।
अब अंबेडकर जयंती मनाई जाती है चौदह अप्रैल को, और विश्व वैज्ञानिकी दिवस ये भी मनाया जाता है कब? चौदह अप्रैल को। तो चौदह अप्रैल को दो दिवस मनाए जाते हैं, अंबेडकर जयंती और विश्व वैज्ञानिकी दिवस या ब्रह्मांड की दिवस भी इसे कहा जाता है। तो अप्रैल के तीन हमने पढ़े, सात अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस, चौदह अप्रैल को जाएगा अंबेडकर जयंती और विश्व वैज्ञानिकी दिवस। अगला क्वेश्चन देखते हैं, लास्ट फोर बचे हैं। विश्व हीमोफीलिया दिवस, ये विश्व हीमोफीलिया दिवस मनाया जाता है सत्रह अप्रैल को। विश्व विरासत दिवस मनाया जाता है अठारह अप्रैल को। तो विश्व हीमोफीलिया दिवस सत्रह अप्रैल और विश्व विरासत दिवस अठारह अप्रैल। पृथ्वी दिवस मनाया जाता है बाईस अप्रैल को और विश्व पुस्तक दिवस मनाया जाता है तेईस अप्रैल को। तो मित्रों इतने क्वेश्चन हमने किए इस वीडियो के माध्यम से, जिसमें हमने मार्च और अप्रैल के सारे important day कवर किए हैं। तो आप इसे एक से दो बार इस वीडियो को जरूर देखिए, जिससे क्या होगा कि आपको चीज़ें बहुत अच्छे से याद हो जाएगी और एग्जाम में कभी कंफ्यूजन की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो ठीक है मित्रों, अगले वीडियो में हम फिर मिलते हैं। जब तक के लिए thank you, धन्यवाद, बाय बाय।